बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खूबसूरत फ़्रॉक बनाना हम आपको सिखाएंगे। इसका डायग्राम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले दो इंच चौड़ी और बारह इंच लंबी पट्टी ले लेंगे और इस तरह प्लेट लेंगे इस पर हम। ये हमने प्लेट बना ली सारी। अब इस पर हम फ्रंट का हिस्सा रखेंगे गले के पास का और इस तरह फोल्ड करके दोनों तरफ सिलाई लगा देंगे। ये जिसके पास पेच नहीं है इसके लिए हमने ये बताया है। इस पे हम पेच लगाएंगे, लेकिन जो नहीं है इसके लिए हमने ये प्लेट बना के रखा है ताकि इस तरह बना सकें। लास्ट में हम पेच डाल के भी बताएंगे। इसी तरह दूसरी तरफ भी हम सिलाई कर लेंगे। ये हमारा गला रेडी हो गया है। गले का हिस्सा कट कर लेंगे। ये बैक साइड है, इसमें हम हुक पट्टी और आई पट्टी बना लेंगे। यहाँ धारी है तो हम सिंगल फोल्ड करते हैं, अगर धारी नहीं है तो आप डबल फोल्ड कर लीजिए। ये आस्तीन का हिस्सा है जिसमें हमने एक इंच चौड़ी पट्टी बैक साइड से लगा दी है। अब इसी को आगे की तरफ फोल्ड करेंगे। आपको जितनी चौड़ी चाहिए उतनी चौड़ी फोल्ड करके लगा दीजिए। यह हमें एक सेंटीमीटर की चाहिए तो हमने डबल फोल्ड कर दिया और इस तरह सिलाई लगा लेंगे। इसे दोनों आस्तीन हम रेडी कर लेंगे। ये देखिए दोनों आस्तीन रेडी हो चुकी है। ये फ्रॉक के घेर का कपड़ा है लाइनिंग के लिए, जिसकी लंबाई हमने साढ़े नौ रखा है और चौड़ाई सोलह और ऊपर कमर में बारह इंच रखी है। अभी जो कम था तो हमने साइड में जॉइंट मार लिया। ये मेन कपड़ा है, ऊपर की तरफ रहेगा। ये भी घेर का हिस्सा है, तो नीचे हमने चौड़ाई इसकी बीस साढ़े बीस इंच रखा है, कमर में हमने बारह इंच रखी है और लंबाई में साढ़े दस से ग्यारह इंच रखेंगे, यानी लाइनिंग के कपड़े से दो इंच ज़्यादा रखेंगे, डेढ़ से दो इंच ज़्यादा। ये हमने साइड में सिलाई मार ली है और बीच में फोल्ड करके कट कर लिया घेर में। इसी तरह ऊपर का घेर भी दोनों साइड सिलाई करके रेडी कर लिया है और साइड में हम दोनों सिलाई मिलाते हुए इस तरह पिन लगा लेंगे। ये हमने सीधे पे सीधा रखा है अंदर की तरफ। ये मिडल में भी जो कट मारा था उसको और ये सिलाई मारे है उसको हमने पिन लगा ली। ये ड्रेस में से बचा हुआ कपड़ा है इसीलिए बीच में जोड़ आया हुआ है। अब इस तरह मेन कपड़ा ऊपर रखेंगे और ये घेर का हिस्सा नीचे का हिस्सा है, इसको हम इस तरह जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको इस तरह चुन ले लेंगे।
ये तीन चून आ गई है। बीच में से पिन निकाल के सिलाई करके वापस हम दूसरे कपड़े में भी जितनी चून आएगी उतनी छोटी छोटी चून ले लेंगे हम। देखिए, इसमें भी तीन से चार चून आ गई है। इसी तरह पूरा घेर हम कंप्लीट कर लेंगे। सेम पैटर्न हम अम्ब्रेला घेर में बताएंगे आपको, ये बहुत खूबसूरत लगता है। ये पूरे घेर में हमने चून लेकर सिलाई लगा दी है। ये जॉइंट है, यहाँ पे हम नाखून लगाकर लाइनिंग की तरफ यानी जो अंदर की तरफ जाएगा कपड़ा उस पर सिलाई लगाएंगे। ये दाब की सिलाई है, पीछे जॉइंट का कपड़ा भी सिलाई में आ जाए इस तरह नीचे की तरफ लेकर सिलाई करना है। ये बहुत खूबसूरत लगता है, तो आप ज़रूर देखिए पूरा वीडियो। ये छोटी बड़ी सभी बच्चियों को अच्छा लगता है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। ये पूरी सिलाई हमने लगा दी। अभी इसको इस तरह सीधा करेंगे और कमर का हिस्सा जो कट है सिलाई है ये मिला लेंगे इस तरह। यहाँ पे दोनों एक बराबर कपड़ा होना चाहिए, कम ज़्यादा है तो एक दो चून डाल सकते हैं। इस तरह एक बराबर करके हम पूरी कमर में गोल सिलाई लगा लेंगे। इसके पहले भी हमने बच्चों के अच्छे अच्छे फ्रॉक बताए हैं, तो आप ज़रूर हमारा वीडियो देखिए। ये देखिए नीचे से कैसा फुला फुला लगता है। जितना ज़्यादा घेर हो उतना ज़्यादा ये अच्छा लगता है। ऊपर का कपड़ा घेर ज़्यादा हो तो लंबाई भी एक दो इंच ज़्यादा रखना है और इस तरह सिलाई लगानी है। ये बैक साइड का हिस्सा है, इसमें हम फ्रंट रख के शोल्डर जोड़ देंगे। ये हमने जो आस्तीन बनाई थी इसको इस तरह माप लीजिए और सिलाई कर दीजिए। ये सब हम इजी तरीका बता रहे हैं आपको सिलाई का। देखते रहिए आगे वीडियो, बहुत अच्छे अच्छे ड्रेस भी बताएंगे आपको। ऐसे हमने ड्रेस भी डाल चुके हैं, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे।
ये हमने साइड जोड़ दी है इसकी। ये पूरा पेटी रेडी हो चुका है हमारा। यहाँ पे हम एक सिलाई लगा लेंगे ताकि गोलाई में सिलाई करना आसान हो जाए। अभी जो हमने स्कर्ट रेडी करके रखा है इसके साथ जोड़ देंगे। इस तरह अगर पेट पेज नहीं है आपके पास तो बीच में बटन, फ्लावर्स कुछ लगा सकते हैं। ये हमने कमर का हिस्सा, पेटी और स्कर्ट को दोनों को पिन लगाकर कंप्लीट कर दिया है। अभी गोल सिलाई लगा लेंगे। आपको ये पैटर्न कैसी लगती है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और ऐसे देखते रहिए, सिलाई करते रहे। ये देखिए हमने एक प्लेट ली है, पेटी से फ्रॉक के घेर में ज़्यादा है तो एक एक चुन ले लेंगे कमर की साइड में। ये देखिए इस तरह आमने सामने लेना चाहिए। अगर प्लीट आती है तो एक एक। ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। देखिए कितना खूबसूरत फ्रॉक लगता है। देखिए फ्रॉक कंप्लीट हो चुका है। गले में हम बटन लगा देंगे। ये फ्रॉक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब एक एम्ब्रॉयडरी किया हुआ तीन से चार इंच की एक पट्टी ली है हमने, दोनों तरफ सेम कपड़ा लगाकर पाइपिंग की तरह सिलाई लगा दी है। ये देखिए पीछे मोड़ के दोनों तरफ पाइपिंग हो चुकी है। ये कमर के हिस्से से हमने जोड़ दी है और अब सीधी सिलाई करेंगे। इस तरह आप लेस भी लगा सकते हैं। गले की पाइपिंग के नीचे से साइड सिलाई करेंगे हम, या आड़े में सिलाई कर लेंगे जैसे हमने कमर में नीचे की। अब ये दूसरी साइड सिलाई कर लेंगे। ये पाइपिंग के ठीक बाजू में से सिलाई करना है हमें। तो हमने ये एम्ब्रॉयडरी पेच लगा दिया है। देखिए कितना खूबसूरत लगता है। अगर आपको ये हमारा फ्रॉक पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, अपनी दुआओं में हमें याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।